हेलो दोस्तों, हम वेलकम करते हैं आप सभी का अपने youtube channel Uttaranchal birds में और उम्मीद करते हैं आप सब लोग ठीक ठाक होंगे, फिट एंड फाइन होंगे। आपकी जो बर्ड्स हैं वो बिल्कुल ठीक ठाक होंगी, फिट एंड फाइन होंगी। आज की जो video है उसका टॉपिक ये है कि ज़्यादातर हमारे जो भाई लोग होते हैं वो कहते हैं कि भाई हमने एक पेयर लाए हैं और छोटा सा केज है, क्या हमारी बजीज़ बर्ड उसमें ब्रीड करेगी या नहीं। तो अगर आप ये सवालात जानना चाहते हैं और कैसे ब्रीड लें तो video को एंड तक ज़रूर देखें। और अगर आप हमारा channel Uttaranchal birds first time view कर रहे हैं तो बराबर में बेल आइकन आएगा, उसे ज़रूर प्रेस कर दें सब्सक्राइब चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद। जब चैनल आप सब्सक्राइब कर लेंगे और बेल आइकन प्रेस कर देंगे, उससे होगा ये कि जब भी हम कोई नई video डालेंगे तो उसका जो नोटिफिकेशन है आप तक पहुंचेगा सबसे पहले और आप हमारे चैनल Uttaranchal birds के साथ बने रहेंगे। और इसी तरह की और भी इंफॉर्मेटिव video हम आप सबके लिए आगे भी लाते रहते हैं और उससे अभी से आप सभी अवगत रहेंगे। और ये देखिए छोटे से सेटअप है, दो इनके पास छोटे छोटे केज हैं, क्योंकि कईयों क्या मजबूरियाँ होती हैं, वो केज वगैरह बनवा नहीं पाते और थोड़ी सी जगह की भी प्रॉब्लम होती है लोगों के घर में, तो वो पोर्टेबल केज ही रखना पसंद करते हैं, क्योंकि उनके यहाँ इतना जगह नहीं होती है कि वो एक जगह पर फिक्स बनाएं। ज़्यादातर लोग जो फ्लैट वगैरह में रहते हैं और तो उनके क्या होता है, जगह की बहुत ज़्यादा शॉर्टेज होती है। वो लोग क्या करते हैं, दिन में के टाइम वो लोग अपनी बालकनी में रख देते हैं केजेस को और रात में अंदर रख के कर लेते हैं। और उन्हें फ़िक्स केज बनाने की एक तो प्रॉपर जगह नहीं होती है उनके यहाँ, फिर भी वो शौक़ करना चाहते हैं तो वो कर सकते हैं। केज देखिए, ये एक ब्लैक वाला जो आप देख रहे हैं, ये तकरीबन डेढ़ से पौने दो फीट इसकी लंबाई है और डेढ़ फीट इसकी गहराई है और ऊंचाई भी कम से कम नीचे से लेके आप सवा से डेढ़ फीट है। और ये देखिए दूसरा केज है, ये एक फीट का है, लगभग इसकी हाइट सवा से डेढ़ फीट है, डेढ़ फीट करीब से डेढ़ है और चौड़ाई भी करीब आप एक फीट से लगभग कमी है। और इस तरह के केज मार्केट में आप देखते होंगे, ये एक्चुअली में रेडीमेड केजेस होते हैं, ये फोल्डेबल होते हैं, इसे आप आसानी से फोल्ड भी कर सकते हैं। और जब आप मार्केट से लाते हैं तो इन सब के साथ आपको सारा पूरा प्लास्टिक बॉडी और नीचे एक ट्रे मिलती है आपको बराबर में। ये देखिए एक पानी के लिए, एक पानी के लिए और एक दाने के लिए। ये फ़िलहाल इसमें इन्होंने राइट साइड में दाना डाल रखा है। ये देखिए ये खिला रहे हैं इसे ककनी, जिसे हम छोटी चीना भी, कोई कुछ लोग छोटी चीना या छोटा किनारा के नाम से भी जानते हैं, कुछ लोग ककनी कहते हैं। और दूसरे बाउल जो है इस पर इन्होंने रख रखा है पानी। तो ये उन भाइयों के लिए जो सही रहता है केज, जो अभी नया नया शौक़ करना चाहते हैं और नया नया शौक़ करते हैं। इससे आसानी से उनका दाना पानी ये लोग डाल देते हैं उसमें। और देखिए इन्होंने एक कटोरी पर रखी है, उसमें दे रहे हैं सॉफ्ट फूड।
सॉफ्ट फूड में शायद बॉयल्ड राइस इन्होंने दिया है और बर्ड्स ने वो सब फिनिश कर दिया है। तो इस तरह से आप भी अपने अगर छोटे Cages में बर्ड से ब्रीड लेना चाहते हैं, ब्रीड तो आपको लेनी ही पड़ेगी। अगर आप ब्रीड नहीं लेंगे तो होगा ये कि वो लोग मीटिंग करेंगे और एग देने की जगह नहीं मिलेगी तो वो एग नहीं दे पाएगा आपकी बजीज़, तो एग बाइंडिंग की प्रॉब्लम हो जाएगी और कुछ दिनों में वो मर जाएगी। क्योंकि कुछ लोग भाइयों का मेरे पास कमेंट आता है कि भाई हमारे बर्ड्स के नीचे फूला सा लग रहा है, वो चर्बी है या फिर एग बाइंडिंग की प्रॉब्लम है, क्या है। वो लोग मेरे साथ फ़ोटोज़ वगैरह शेयर करते हैं, लेकिन ऐसा फ़ोटोज़ में देख के मैं एकदम से आप कंफर्म नहीं बता सकते कि रियल में प्रॉब्लम क्या है। मैक्सिमम टाइम चर्बी होने की या फिर अंडे होने की दोनों ही प्रॉब्लम हो सकती है। प्लस आप उसको टच करके देख सकते हैं, अगर आपको लग रहा है एग बाइंडिंग की प्रॉब्लम है तो आप अपनी बर्ड्स को किसी कपड़े वगैरह से पकड़िए और उसका जो है वो वेंट है वहाँ पे चेक कर लीजिए कि कहीं एग तो नहीं दिख रहा आपको। हल्का सा अगर उसको आप फैलाएंगे तो पता चल जाएगा वाइट वाइट फैला है। और ये देखिए इन्होंने ओवरफ्लो टैंक के आगे एक बड़ा सा नांद रख रखा है, ये फिलअप हो जाता है। और यहाँ पर दिन के समय जब गर्मी होती है तो बहुत सारे जो जंगली कबूतर आते हैं या फिर कौवे होते हैं, कोई भी जंगली पक्षी होता है जो, वो यहाँ पानी पीने और नहाने आते रहते हैं। और ये देखिए दो पेयर इन्होंने इस बड़े वाले केज में डाल रखे हैं और दो मटकियाँ लगा रखी हैं। इससे जो भी बच्चे निकलते हैं ये दूसरे लिए छोटी वाला जो केज है उसमें शिफ्ट कर लेते हैं। तो आप भी ये आइडिया अपना सकते हैं। अगर इसी में आप बच्चे भी छोड़ देंगे तो बहुत ही ज़्यादा कंजेस्टेड हो जाएगा और आपका बर्ड्स उसी में ही घुट जाएगा और हो सकता है उसकी मोर्टेलिटी भी हो जाए। और बैठने के लिए प्रॉपर परचेस भी आपको मिल जाते हैं इस इन रेडीमेड Cages के साथ में। अगर आपको नहीं मिल पाते या फिर टूट जाता है तो दूसरा डंडी वगैरह से आप एडजस्टमेंट कर सकते हैं। और ये देखिए इन्होंने कैल्शियम ब्लॉक्स भी डाल रखा है इन्होंने अपने Cages में। ये देखिए काफ़ी ज़्यादा बर्ड्स ने खा भी रखा है, मुझे लगता है काफ़ी बड़े बड़े इन्होंने डाले होंगे। तो जिस हिसाब से इनका सेप हो गया है तो उस हिसाब से पता चल रहा है ये काफ़ी टाइम से ये बर्ड्स ने इसको खाया भी है। और कैल्शियम ब्लॉक आप को अगर ना मिले आसानी से तो आप जो जिप्सम पाउडर मिलता है मार्केट में, पीओपी मिलती है जिसे हम पुट्टी भी कहते हैं, जिससे सीलिंग में डिज़ाइन बनता है, वो हल्की सी मटमैला कलर का होता है, उससे आप बना सकते हैं। वाइट सीमेंट नहीं लाइए, प्लास्टर ऑफ पेरिस का। ये लोग पीओपी ले आते हैं, वाइट वाइट वाला plaster of Paris white cement ले आते हैं। उसका अगर आप जमाएंगे वो तो बिल्कुल पत्थर हो जाएगा, उसे तो बर्ड्स का इंसान भी नहीं खा पाएगा अपने दांतों से। तो ये प्लास्टर ऑफ पेरिस को आप जमा लेंगे तो आसानी से उसका कैल्शियम ब्लॉक बन जाता है, क्योंकि इसमें जो कैल्शियम कंपोजिशन होता है वो नियर अबाउट अगर आप प्ला जिप्सम प्लास्टर के नाम से अगर गूगल करेंगे तो उसमें आपको पता चल जाएगा करीब नियर अबाउट सिक्सटी या सेवेंटी परसेंट कैल्सी कैल्शियम कंटेंट होते हैं। और बाकी की मिट्टी वगैरह होती है, तो मिट्टी वगैरह भी कोई ग्रिड वगैरह कोई भी नुकसानदायक नहीं होती है, क्योंकि अगर प्योर आप सही ख़रीदेंगे तो ऐसा कोई दिक्कत वाली बात होगी नहीं। और इस तरह से आप भी अपने जो छोटे Cages में आप लोग सभी लोग अगर Budgies birds पाल रहे हैं तो उसमें ब्रीड के लिए मटकी ज़रूर लगा दें। अब कुछ भाई कहते हैं कि हम मटकी कैसे लगाएं। फोल्डेबल केज में आपने देखा होगा जो नीचे की ट्रे जो लगाते हैं वो भी साइड से एजिंग से फंसी होती है। तो मटकी लगाने के लिए सबसे पहले आप वो नीचे वाली ट्रे पूरी हटा लीजिए और उसके बाद मटकी फिक्स कर दीजिए, क्योंकि आप मेन गेट से एंट्री करेंगे तो वहाँ से मटकी केज के अंदर जा नहीं पाएगी। तो आप नीचे वाले, लेकिन उसके लिए आपको बर्ड्स अलग रखने पड़ेंगे। बर्ड्स पहले अलग कर लें, तब आप अपना पूरा केज खोलें, तब फिर लगाएं, लगा मटकी लगा दें और उसके बाद फिर केज को बंद कर दें, क्योंकि इनका गेट इतना बड़ा नहीं होता कि आप मटकी उस गेट से डाल सकें। तो इस तरह से आग से आप भी अपने जो Cages हैं छोटे उसमें मटकी लगा सकते हैं और ब्रीड ले सकते हैं। लेकिन ये केवल मैं उन भाई को लिए कहूँगा जिनके यहाँ जगह की कमी है। अगर आपके पास प्रॉपर स्पेस है तो आप बड़ी कॉलोनी या फिर बड़ा सेटअप या बड़ी Cages बनवाएं, तो उसमें ब्रीड लेंगे तो आपकी बर्ड्स बहुत ही ज़्यादा हेल्दी रहेगी और अच्छी ब्रीड करेगी। अगर आपको video हमारी पसंद आई हो तो ज़रूर लाइक कर दें, शेयर कर दें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि video आपको कैसी लगी। और इसी तरह की और भी इंफॉर्मेटिव video हम समय-समय पर आप सभी के लिए लाते रहते हैं। चलिए video को अब हम एंड करेंगे और मिलेंगे अगली video में एक नए टॉपिक के साथ। गुड बाय, अल्लाह हाफिज़।